हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। तो हम देख रहे थे medicinal chemistry first B pharmacy 4th semester, और यहाँ पे जो हम अपनी यूनिट सेकंड स्टार्ट कर चुके थे और यहाँ पे हम जो है इसके दो लेक्चर कवर कर चुके थे, जिसमें हमने जाना था drug acting on autonomic nervous system के बारे में सारा कुछ जाना था। Then हमने जो है एड्रीनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर्स को स्टार्ट कर दिया था और इसमें हमने पढ़ा था बायोसिंथेसिस ऑफ catecholamines. तो इसको अगर आपने नहीं देखा हो तो जाके जरूर जरूर देख लें, क्योंकि ये सारा आपस में कनेक्टेड है। अगर आप पहले के लेक्चर्स नहीं देखेंगे तो आपको आगे का समझ नहीं आएगा, या आप अगर कहीं और से देख कर आए बस आपका कंसेप्ट क्लियर हो तो आपको आगे की चीजें बहुत अच्छे से समझ आएंगी। तो आज हम समझने वाले हैं Adrenergic receptors के बारे में, अल्फा एंड बीटा क्या होता है, उसके डिस्ट्रीब्यूशन क्या है, उसके काम क्या है, ये सारी चीजें। और एक टॉपिक हमारा इसमें रह गया है catabolism of catecholamines, तो इसको भी हम समझने वाले हैं कैटाबॉलिज्म क्या होती है। चलिए फ्रेंड्स तो स्टार्ट करते हैं। तो ये हमने देख लिया था कि नर्वस सिस्टम हमारा क्या था, जो हमारी बॉडी को कंट्रोल करता था, और सीएनएस पीएनएस होता है, सीएनएस ऑर्डर देता है, पीएनएस पूरी बॉडी में हमारे होता है, और इसमें हमारा एएनएस आता है। ये क्या करता है, हमारी बॉडी के इनवॉलंटरी रिस्पॉन्स को कंट्रोल करता है, यानी कि ऐसे काम जो हमारी बॉडी खुद से, मतलब हम लोग खुद से कंट्रोल नहीं कर सकते, हमारी बॉडी खुद कंट्रोल करेगी। और ये हमारे जिसमें सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक दो तरह के आते हैं। सिंपैथेटिक में मतलब इमरजेंसी सिचुएशन में जो कुछ या ऐसे हार्मोन को या न्यूरोट्रांसमीटर को रिलीज करते हैं जो हमारी बॉडी में क्या करते हैं, अपना एक्शन शो करते हैं। तो ये हमने यहाँ पे देख लिया catecholamines क्या होते हैं। तो ये हमारे सिंपल न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं जो क्या करते हैं, जिनके अंदर कैटाकोल रिंग प्रेजेंट होती है, ये हमने देखा था, प्लस एक अमीन ग्रुप होता है, ये हमारे फॉर्म हो गए। अब इसके अंदर हमारे तीन आते थे, डोपामीन आता था, नॉर एपिनेफ्रिन आता था और एपिनेफ्रिन। अब ये हमारे क्या थे, एड्रीनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर थे, यानी कि जो हम पढ़ रहे हैं उसके अंदर ये हमारे तीन न्यूरोट्रांसमीटर आते हैं। और इसकी जो सिंथेसिस थी वो हम देख चुके थे, कैसे हमारा सिंथेसिस हो रहा था, कि हमारा पहले यहाँ पर ये बनना था टायरोसिन। एक चीज और बता दूं कि जो हमारी प्रीवियस वीडियो थी उसमें कई जगह पे जो है ट्रायोसिन लिख गया था, तो उसको आप लोग जो है करेक्ट कर लेना, वो टायरोसिन था, एक मतलब एरर हो गया था, राइटिंग एरर, उसी वजह से ये आगे हो गई थी। बाकी ये नोट्स जो हम website पे अपलोड कर देंगे आज सारे, मतलब फ्री में सारे अपलोड आपको मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाके इजीली डाउनलोड कर सकते हैं www.carewellpharma.in। तो यहाँ पे आप जो है टायरोसिन कर लेना इसको। उसके बाद बात करें तो डोपामिन हमारा यहाँ फॉर्म हो चुका था, then हमारा जो है नॉर एपिनेफ्रिन फॉर्म हो चुका था, then हमारा यहाँ के द्वारा हमारा बना था एपिनेफ्रिन, यानी कि ये आपको देख रहे थे। अब हम बात करते हैं मेन आज के फंडे की। तो ये है कि जैसे हमारा यहाँ बायोसिंथेसिस तो हो गई, ये हमारे बन गए, अब इसके आगे क्या, तो इसके आगे ये था कि जैसे आप यहाँ देखो, ये हमारा टायरोसिन था, ये हमारा लीवर में फॉर्म हो गया था, लीवर के बाद ये हमारा आ गया इसमें न्यूरॉन्स के अंदर, यहाँ से ये हमारा डोपा में कन्वर्ट हुआ, then dopa से डोपामीन में कन्वर्ट हुआ, then यहाँ से हमारा ये वेसिकल्स के अंदर हमारा फॉर्मेशन होती है नॉर एपिनेफ्रिन की। अब जो वेसिकल्स क्या चीज होती है, वेसिकल्स एक थैली की तरह मतलब एक रूप होता है जो क्या करते हैं, न्यूरोट्रांसमीटर्स को अपने अंदर रखते हैं। क्यों रखते हैं, सेफ्टी पर्पज के लिए, सिंपल सी बात है। अब क्या होगा कि यहाँ से ये न्यूरोट्रांसमीटर बाद में रिलीज होते हैं, बहुत सारे इसमें मतलब आयन वाले मूवमेंट होते हैं, CO2 अंदर आ रहा है, इधर CO2 अंदर आ रहा है, बाहर जा रहा है, ये सारे काम होते हैं। हमको बस सिंपल सिंपल समझना है मेन क्या काम हो रहा है। तो ये हमारा नॉर एपिनेफ्रिन ये हमारा रिलीज होता है और ये हमारा क्या करता है, एड्रीनल में भी कन्वर्ट होता है।
यानी कि एपिनेफ्रिन में भी कन्वर्ट हो रहा है, लेकिन वो हमारा कहाँ पे बन रहा है, एड्रीनल मेडुला में, जो हमारा किडनी के पास होता है। सिंपल बात है ना, ये हमको पहले पता है। अब यहाँ से हमारा बना तो ये हमारे यहाँ पे रिलीज हो गया, आपको दिख रहे होंगे। अब क्या करते हैं, ये हमारे जाके यहाँ रिसेप्टर के साथ बाइंड करते हैं, अल्फा और बीटा पे जाके बाइंड करेंगे और तब हमारे ये एक्टिवेट हो जाएंगे रिसेप्टर, और तब क्या करेंगे, ये अपना एक्शन शो करेंगे। सिंपल बात है। अब एक बात सिंपल है कि जैसे हमारे यहाँ एक्सेप्ट हुए, इन्होंने अपना असर दे दिया, अब इनका बाहर जाना भी तो जरूरी है। सिंपल वही बात जो हमने ड्रग में देखा था या किसी चीज में देखते हैं, अगर हमारी बॉडी में कोई चीज हार रही है, कोई चीज अपना असर शो कर रही है, तो अगर हम उसको टाइम से ना हटाएं, टाइम से वो अपना असर खत्म ना करे, तो क्या हो जाता है, हमारी बॉडी में कुछ हार्मफुल इफेक्ट क्रिएट होने लगते हैं। तो उसका टाइम से हटना भी बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो यही रीजन है कि अब हमको क्या करनी पड़ेगी, ये जो हमारे नॉर एपिनेफ्रिन या जो हमारे catecholamines फॉर्म हुए हैं, इसकी हमें करनी पड़ेगी, catabolism करनी पड़ेगी, या हम बोल सकते हैं मेटाबॉलिज्म करनी पड़ेगी, यानी कि उसको हम काट पीट के क्या करेंगे, बॉडी से इनएक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे, जिससे वो हमारे रिसेप्टर पे एक्सेप्ट होके अपना कोई भी काम शो प्रोड्यूस ना कर सके। तो ये हमारा सिंपल यहाँ फंडा था। तो हम यहाँ पे समझ गए कि हमारा एक्चुअल में जो catabolism of catecholamines है, ये एक्चुअल में है क्या, कि यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, जो catecholamines है इसकी हम क्या करेंगे, या तो रिमूव करेंगे या इसको हम टर्मिनेट कर रहे हैं, यानी कि ये अपना एक्शन शो नहीं कर पाएगा, ऐसे हम इसको टर्मिनेशन कर रहे हैं। उसके बाद होगा कैसे, तो सिंपल सी बात है, जैसे अगर हम यहाँ पे इनके स्ट्रक्चर देखें फिर से, तो आपको यहां दिख रहे होंगे, तो ये तो हमारा अंदर ही न्यूरॉन के अंदर ही हमारा फॉर्म हो जाता है डोपामिन, तो ये हमारा जाके हमारे रिसेप्टर के ऊपर बाइंड नहीं हो रहा, हमारे बाइंड क्या हो रहा है यहाँ पे, नॉर एपिनेफ्रिन बाइंड हो रहा है, then हमारा जो है एपिनेफ्रिन बाइंड हो रहा है जाके रिसेप्टर के साथ, तब जाके ये अपना फार्माकोलॉजिकल एक्शन देते हैं। अब हम एक चीज जानते हैं, हमने हमेशा सुना है कि रिसेप्टर के केस में हमारा क्या है, लॉक एंड की वाला सिस्टम काम करता है, यानी कि हर एक पर्टिकुलर ताले के लिए, लॉक के लिए हमारी एक पर्टिकुलर क्या होती है, की होती है। सिंपल बात है। तो इनके क्या होते हैं, स्ट्रक्चर हमारे अलग अलग होते हैं, जैसे हमारे कह सकते हैं कि क्या होते हैं, सबके स्ट्रक्चर फॉर्म होते हैं कि इसमें जाके ये एक्सेप्ट करेगा, अब अगर हम कोई ऐसा लगाते हैं तो ये जाके इसमें एक्सेप्ट नहीं करेगा। तो इसी बेस को हम रखते हुए क्या करते हैं कि जो हमारे ये नॉर एपिनेफ्रिन और ये हमारे एपिनेफ्रिन है, इनका हम क्या करते हैं, स्ट्रक्चर ही बदल देते हैं। और अगर इनका स्ट्रक्चर बदल जाएगा, अगर मान लो ये हम क्या करा, हमने ये त्रिकोण है, हमने इससे ऐसे बना दिया, अब तो ये क्या करेंगे, ये इसके ऊपर जाके एक्सेप्ट नहीं होंगे, इसके साथ जाके बाइंड नहीं होंगे, तो जब बाइंड ही नहीं होंगे तो अपना कोई भी ये असर शो नहीं करेंगे। तो यही वाला हम फंडा यहाँ पे काम करते हैं कि हम क्या करते हैं, इनका स्ट्रक्चर बदल देंगे, जिससे ये इन रिसेप्टर के ऊपर जाके बाइंड नहीं करेंगे और तब क्या होगा, इनका कोई भी असर नहीं होगा। तो ये सिंपल सा है। तो इसके लिए हमको करना क्या पड़ता है कि यहाँ पे हम कुछ एंजाइम की मदद से इनका जो है स्ट्रक्चर चेंज करते हैं। अब वो एंजाइम हमारे कौन कौन से हैं, एक हमारा होता है माओ MAO और एक हमारा होता है COMT, तो कॉम्ट। यानी कि आपको बस इनका नाम याद रखना है और इनके नाम के अंदर ही जब आप इनकी फुल फॉर्म भरेंगे ना, उसी से आप जो है इनका काम भी समझ जाएंगे। पहले हम देखते हैं माओ MAO, तो इसका जो काम है, इसका नाम होता है मोनो अमीनो ऑक्सीडेज।
तो मोनोअमीन ऑक्सीडेज, यानी कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि इसके अंदर हमारी होते हैं डी एमिनेशन। डी एमिनेशन मतलब क्या है, एमिनेशन का मतलब एमीन ग्रुप, यानी कि NH2 group, यानी कि यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है, डी एमिनेशन से अगर हम समझे NH2 group है। उसके बाद D for होता है हमारा डिलीट करना, यानी कि हम सिंपल कहेंगे कि हम क्या करें, NH2 group को हम माइनस कर देंगे या हम बोल सकते हैं रिमूव कर देंगे। सिंपल सा फंडा, यानी कि जहां जहां हम MAO group लगा देंगे वहां वहां हम क्या कर देंगे, अमीन ग्रुप के रिमूव कर देंगे। दूसरा हमारा आता है COMT, यानी कि कॉम्ट, इसकी फुल फॉर्म होती है कैटाकोल ओ मिथाइल ट्रांसफेरेज। अब हमने जब इसकी बायोसिंथेसिस पढ़ी थी तो वहां पे हमने एक चीज जाना था कि जहां पे हमारा ये ट्रांसफेरेज वाला N methyl transferase group लग जाता है, उसका मतलब क्या है, हमारा एक CH3 group add हो जाएगा। देखो यहां नहीं था, यहां एडिशन हो गई। तो सेम फंडा यहां पे है कि यहां पे क्या कर रही है, ओ मिथाइल ट्रांसफेरेज के जरिए क्या कर रही है, मिथाइल ग्रुप हमारे एक ऐड कर देंगे। और ये मिथाइल ग्रुप ऐड किसके ऊपर होगा, कैटाकॉल के ऊपर होगा, तभी तो इसका नाम है COMT, यानी कि कैटाकॉल ओ मिथाइल ट्रांसफेरेज, ठीक है। तो यहाँ पे मिथाइलेशन हो जाएगी रिंग के अंदर। अब हम इसको थोड़ा जो है स्ट्रक्चरली फॉर्म में समझ लेते हैं। अब आप सोच रहे होंगे फिर से स्ट्रक्चर, फ्रेंड्स आपको सिंपल तीन स्ट्रक्चर याद रखने हैं, बाकी सारे काम आपके ऑटोमेटिक हो जाएंगे। पहला आपको ये याद रखना है, जिससे मतलब ये हमारी मूवमेंट हो रही, इसी के जरिए हमारे बाकी के सारे बन जाते हैं, ये हमने बायोसिंथेसिस में पढ़ा था। अब आपको याद किसका रखना है, नॉर एपिनेफ्रिन का और एपिनेफ्रिन का, इसी के जरिए सारे काम हो रहे हैं। तो यहाँ पे हमने दो स्ट्रक्चर अपने फॉर्म कर लिए, नॉर एपिनेफ्रिन का और एपिनेफ्रिन का। अब हम सिंपल यहाँ पे पहले अप्लाई करते हैं अपना कॉम्प्ट वाला। कॉम्प्ट वाला हम जानते हैं कौन सा था, कैटाकोअमीन ओ मिथाइल ट्रांसफरेज। अब इसका काम क्या था, ये हमारा क्या करेगा, मिथाइल ग्रुप को ऐड करता है, ये हमको पता था। तो ये क्या करेगा, और यहाँ पे सी से हमारा क्या है, कैटाकोल है, यानी कि हमारी जो ये वाली रिंग है, कैटाकोल वाली जो रिंग है, इसके ऊपर हमारा मिथाइल ग्रुप जाके अटैच होगा। तो ये सिंपल था, वही काम करता है कि जैसे ये हमारा देखो सेम टू सेम पहले आप यहाँ उतार दो, उसके बाद यहाँ पे क्या करो आप OCH3, यानी कि यहाँ पे हमारा ओ मिथाइल ग्रुप जाके अटैच होगा, जो हमारी इसकी फुल फॉर्म भी है कैटाकोल ओ मिथाइल ट्रांसफरेज। तो इसकी जगह हमारे जाके क्या अटैच हो जाएगा, ओ मिथाइल। अब हम देखें यहाँ पे तो इसका जो है स्ट्रक्चर बदल चुका है, और इसको जो बोलते हैं नॉर एपिनेफ्रिन और इसको बोलते हैं नॉर मेटानेफ्रिन। और एक चीज आपको और बता दूं, नॉर एपिनेफ्रिन को ही हम नॉन एड्रीनलिन बोलते हैं और एपिनेफ्रिन को ही हम एड्रीनलिन बोलते हैं। ये चीज तो सबसे अब तक रटी गई होगी। दूसरा, अगर हम इसी के ऊपर माओ एंजाइम मतलब असर करते हैं तो MAO, माओ का मतलब सिंपल मतलब क्या था कि जहां लगे माओ, इसका मतलब क्या है, वो क्या कर देगा, अमीन ग्रुप को रिमूव कर देगा। तो सिंपल देखो ये वाला हमारा सेम का सेम यहां उतर रहा है, बस इसने किया क्या, एंड से हमारा NH2 group हटा देगा और एक एल्डिहाइड ग्रुप जोड़ देगा। तो आपको सिंपल इतना करना है, एक बार आप ये याद कर लो, चाहे लिख के देख लो, रट्टा लगा लो, बस आपको एक बार ये करना है कि यहां से देखो इसको सेम टू सेम यहां बनाया है, बस इसने जब माओ लग गया इसने क्या किया, NH2 group को हमारे रिमूव कर दिया, बाकी सब गैप है, और यहाँ पे हमारा क्या लग गया, एक एल्डिहाइड ग्रुप। और इसका नाम क्या बनेगा, अगर हम देखें 3,4 डाई हाइड्रोक्सी, यानी कि मतलब यहां से अगर हमने 1 2 3 4 यहां से गिनो तो 1 2 3 4, यानी कि 3 4 पे हमारा क्या जुड़ा है, 3,4 डाई हाइड्रोक्सी, और बाकी ये वाला हमारा फिनाइल ग्रुप हो गया फिनाइल, और ये हमारा क्या हो गया ग्लाइको एल्डिहाइड, यानी कि ये क्या है ग्लाइको और ये क्या हो गया एल्डिहाइड। तो सिंपल इसके ज्यादा नाम नहीं, IUPAC name आप पहले से जानते होंगे, उसी तरह हमारे फॉर्म हो जाते हैं।
दूसरा अगर हम ये देखें तो एपिनेफ्रिन है। अब इसकी भी अगर हम माओ के द्वारा मतलब कराएं तो ये हमारा सेम बनाएगा, क्योंकि काम हमारा क्या है इसका भी ये हमारा रिमूव कर देगा NH group को, तो सेम हमारा ये बन जाएगा। बाकी अगर इस पे हम ये वाला कॉम्ट वाला फॉलो करते हैं तो कॉम्ट का मतलब क्या था हमारा कैटाकोल ओ मिथाइल ट्रांसफर है। तो यहाँ पे ये वाले देखो सेम हमारा होता है, लेकिन इसकी जगह इसने क्या कर दिया, अपना ओ मिथाइल ग्रुप अटैच कर दिया, तो OCH3 यहाँ अटैच हो गया और ये हमारा हो जाएगा मेटानेफ्रिन। नाम भी देखो ज्यादा हार्ड नहीं है, नॉर एपिनेफ्रिन से बन गया नॉर मेटानेफ्रिन और यहाँ एपिनेफ्रिन से बन गया मेटानेफ्रिन। सिंपल सिंपल है, स्ट्रक्चर भी हमारे सिंपल है। तो ये हमारे तीन हो गए। अब इनके स्ट्रक्चर बदल गए, अब ये अपना असर शो नहीं करेंगे। अब बारी आती है जो हमारे ये नॉर मेटानेफ्रिन है और जो मेटानेफ्रिन है, इसके साथ अगर हम अगेन एक और जो माओ हमारा है इसकी अगर हम इसके साथ करा दें तो हमारा जो कंप्लीटली है वो कंप्लीट इनका स्ट्रक्चर बदल जाएगा। और हमारा देखो ये OCH3 यहाँ पे जुड़ चुका था, यहाँ भी OCH3 जुड़ चुका था, तो इन दोनों के साथ ये कॉमन रिएक्शन होती है। और यहाँ पे क्या होता है हमारा ये मतलब ये माओ जुड़ गया तो ये क्या करता है अमीन ग्रुप को रिमूव कर देगा NH2 group को, और हमारा ये देखो एंड में जो इसमें फॉर्म हुआ था वही हमारा यहाँ पे फॉर्म हो जाएगा और हमारा बन जाता है 4 हाइड्रोक्सी, ये 4 हाइड्रोक्सी 3 मिथॉक्सी, यानी कि अगर हम यहाँ पे देखें 1 1 2 3 4, 4 हाइड्रोक्सी 3 मिथॉक्सी, उसके बाद यहाँ पे हमारा क्या है फिनाइल ग्लाइकोएल्डिहाइड, जो यहाँ पे था फिनाइल ग्लाइकोएल्डिहाइड वही हमारा यहाँ पे फिनाइल ग्लाइकोएल्डिहाइड। तो सिंपल इसी तरह से हमारे यहाँ पे क्या हो जाते हैं, मतलब अब इनका स्ट्रक्चर बदल गया तो ये हमारे रिसेप्टर के ऊपर जाके बाइंड नहीं होंगे और ये अपना कोई भी एक्शन शो नहीं करेंगे। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कैसे हमारी जो है catabolism होती है। अब हम अपना दूसरा टॉपिक समझते हैं आज का, वो है Adrenergic receptor के बारे में। Then हम जो है उसके डिस्ट्रीब्यूशन समझेंगे। तो बात करें ये रिसेप्टर कौन से होते हैं। अब सिंपल बात है, जैसे अगर हम नाम से समझें तो Adrenergic receptor है, तो इनके ऊपर जो हमारे ड्रग्स या जो हमारे न्यूरोट्रांसमीटर एक्सेप्ट करेंगे वो हमारे कौन से होंगे, Adrenergic neurotransmitter. तो अगर हम डेफिनेशन वाइज देखें तो these are those receptor in which adrenergic neurotransmitter will bind directly to induce various action और रिस्पॉन्सेज। ये हमने यहाँ देख लिया। अब मैंने यहाँ पे ड्रग्स भी लिखा है, तो ड्रग्स का मतलब ये है कि जैसे ये हम यहाँ पे पढ़ रहे थे कि यहाँ पे जो हमारे एड्रीनर्जिक न्यूरोट्रांसमीटर है, इसमें हम न्यूरोट्रांसमीटर के बारे में पढ़ रहे थे, तो ये जो अपना असर कर रहे हैं, अगर बाई चांस ये अपना कोई असर नहीं शो करते हैं सही से, अगर इनका काम वाम सही से नहीं हो रहा है, उस टाइम पे क्या करेंगे हम इन्हीं के जैसे जो है ड्रग्स they show करेंगे। जो ड्रग्स क्या करेंगे इन्हीं की तरह क्या करेंगे अपना एक्शन शो करेंगे। तो जो वो ड्रग्स हम देंगे बाहर से वो भी तो हमारे इन्हीं वाले रिसेप्टर के ऊपर जाके बाइंड करेंगे, तभी तो वो अपना शो करेंगे। तो यही हमारा सिंपल इसका फंडा होता है। बाकी बात करें तो ये हमारे जो है जी प्रोटीन कपल रिसेप्टर की फैमिली से मतलब बिलोंग करते हैं। बाकी जो कुछ रिसेप्टर के बारे में होगा वो हम आगे जाके स्टडी करेंगे ये अच्छे से। बाकी ये हमारे मेम्ब्रेन बाउंड वाले होते हैं, तो यहाँ मैंने शॉर्ट में ये लिख दिया है। अब हम बात करें तो ये जो हमारे रिसेप्टर हैं ये हमारे दो तरह के होते हैं। पहले हम बात करें अल्फा और बीटा, यानी कि यहाँ पे भी हमने वैसे देखा था ये हमारे रिसेप्टर आपको दिख रहे होंगे, ये हमारा क्या है अल्फा, ये हमारा क्या है बीटा है। तो यहाँ पे जाके हमारे क्या करते हैं ये न्यूरोट्रांसमीटर अपने आके अटैच होंगे और क्या करेंगे इनके साथ बाइंड होके इनको एक्टिवेट करके क्या करेंगे अपना एक्शन शो करते हैं। सिंपल सी बात है। ये भी हमारे फर्दर क्लासिफाइड है। अल्फा रिसेप्टर हमारा दो में बढ़ जाता है, अल्फा 1 अल्फा 2, और बीटा रिसेप्टर हमारा बढ़ जाता है beta 1 receptor, beta 2 receptor, beta 3 receptor.
तो अब हमको सिंपल करना क्या है कि हमको इन सभी रिसेप्टर के बारे में पहले पढ़ना है, क्या होते हैं, कैसे होते हैं, कहाँ पे प्रेजेंट है। पहले मतलब हमको इसकी डिस्ट्रीब्यूशन जानी है, यानी कि बॉडी में हमारे कहाँ कहाँ ये प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि हमको पता है एक तो न्यूरॉन्स हमारी पूरी बॉडी में प्रेजेंट है, बाकी मतलब सभी ऑर्गन तो हर तरफ मतलब बहुत ज़्यादा जगह ये हमारे जो है रिसेप्टर प्रेजेंट होते हैं। तो कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं ये हमको यहाँ पता करना है। बाकी इनसे जब हमारे ये ड्रग बाइंड होंगे तो ये अपना क्या एक्शन शो करेंगे, तो ये सारी चीज़ें हमको यहाँ पे जानने वाले हैं। चलिए तो पहले हम यहाँ पे समझते हैं अपना बीटा 1 रिसेप्टर के बारे में। तो जो हमारा बीटा 1 रिसेप्टर होता है ये हमारा एक तो पोस्ट साइनेप्टिक रिसेप्टर साइट पे प्रेजेंट होता है। तो पोस्ट क्या, अगर हम एक झलक देखें तो ये जो ऊपर से हमारा ये न्यूरॉन आ रहा है तो ये एक्सॉन टर्मिनल है, तो ये हमारा होता है प्री साइनेप्टिक वाला, ये बीच का एरिया हमारा क्या कहलाता है साइनेप्स, और जो बाद वाला ये हमारा कहलाता है पोस्ट साइनेप्टिक। यहाँ पे अगर हम देखें ये हमारा प्री होता है, ये साइनेप्स एरिया है, ये हमारा क्या है पोस्ट है। यहाँ से हमारा न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होगा और इस पे जाके क्या करेगा, एक्सेप्ट होके इनके रिसेप्टर पे जाके अपना कोई भी शो करेगा। तो जो हमारे ये अल्फा वाले रिसेप्टर अल्फा 1 है वो हमारे कहाँ प्रेजेंट होता है, हमारे पोस्ट साइनेप्टिक वाली जगह पे प्रेजेंट होते हैं। अब हम यहाँ पे समझते हैं हमारी बॉडी में ये कहाँ कहाँ प्रेजेंट है, उसके बाद हम उन्हीं के बेस पे हम जो है इसका असर भी समझ लेंगे। ओके फ्रेंड, बाकी हम एक बात और जाने तो आप ट्राई करना कि आप इन चीज़ों को जो है इमेजिन कर सको। जैसे मैं यहाँ पे नाम लूंगा तो इमेज वगैरह मैं शो नहीं कर सकता, आप ट्राई करें आप थोड़ा उन्हें इमेजिन कर सके, जिससे आपको ये बहुत ज़्यादा ईजी लगेगा। चलिए तो समझते हैं कि ये हमारा अल्फा 1 रिसेप्टर प्रेजेंट होता है हमारे ब्लड वेसल्स में। तो अगर हम ब्लड वेसल्स की बात करें तो ये है, और इसके अंदर हमारा क्या है, ब्लड बह रहा है। अब ब्लड वेसल्स में ये हमारे प्रेजेंट होते हैं और जब इनके ऊपर कोई न्यूरोट्रांसमीटर या कुछ भी आकर एक्सेप्ट करता है तो ये क्या करते हैं, हमारे इनको कॉन्ट्रैक्ट कर देते हैं, यानी कि इनको क्या करते हैं, पतला कर देते हैं। यहाँ भी कॉन्स्ट्रक्शन मतलब आया यानी कि पतला होना, और डायलेशन मतलब है यानी कि चौड़ा होना। अब जब आप सिंपल सी बात है, आप कोई भी पाइप वगैरह से जब पानी देते हो, अगर आप उसको मुंह से ऐसे दबा दोगे तो आपका जो ब्लड है वो क्या करेगा, बहुत तेज तेज मतलब बहने लगेगा और उसकी क्या हो जाएगी, स्पीड बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो इसकी वजह से क्या हो जाता है, हमारा जो ब्लड प्रेशर मतलब वो बढ़ने लगता है, हमारा ब्लड है स्पीड उसकी बढ़ जाती है, बहुत तेज तेज वो बहने लगेगा। तो पहला काम इसका क्या है कि ये हमारा ब्लड वेसल में प्रेजेंट होता है और उस जगह ये काम क्या कर रहा है, अपना वेजो कंस्ट्रक्शन कर रहा है, यानी कि उसको जो हमारी वेसल्स है इनको क्या कर रहा है, पतला कर रहा है। दूसरा ये हमारा ग्लैंड सेल्स में प्रेजेंट होते हैं और ग्लैंड सेल में प्रेजेंट होते हैं तो वहां पे क्या करता है, ये ग्लैंड्स की सीक्रेशन करता है, यानी कि जो हमारे हार्मोन्स वगैरह होते हैं उनको ये सीक्रेट करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। तीसरा हमारा ये ग्लाइकोजिनोलाइसिस करता है। अब हमको एक बात पता है कि हमारी बॉडी में जो लीवर प्रेजेंट होता है, सॉरी हमारी बॉडी में जो ग्लूकोज आता है वो अपना काम करता है, एटीपी एनर्जी प्रोड्यूस करता है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा हमारा ग्लूकोज होता है, हमारा जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज है वो हमारा ग्लाइकोजन की फॉर्म में हमारे लीवर में स्टोर हो जाता है, ये हम जानते हैं। अब जब ऐसी कोई इमरजेंसी सिचुएशन आती तभी तो हमारे ये फॉलो होते हैं, तो उस टाइम पे हमारी बॉडी को लगता है कि हमारी बॉडी को और चाहिए ताकत, तो ताकत कहां से मिलती है, तो जो ग्लाइकोजन है, जो हमारा ये ग्लाइकोजन हमारा अगेन क्या है, ग्लूकोज में कन्वर्ट होने लगता है, और ग्लूकोज फिर क्या करेगा, एनर्जी जनरेट करेगा, लैक्टेट और पायरुवेट में कन्वर्ट हो गई, यानी कि ग्लाइकोलिसिस के द्वारा। तो इसलिए जो हमारा है ग्लाइकोजन हमारा ग्लूकोज में कन्वर्ट होने लगता है और इसको यहाँ पे बोलते हैं ग्लाइकोजिनोलाइसिस। सिंपल बात है। बाकी ये हमारा आइरिस आईज में प्रेजेंट होता है, ब्लैडर में प्रेजेंट होता है, यूट्रस में प्रेजेंट होता है और इन सब में क्या करता है, ये कॉन्स्ट्रिक्शन का काम करता है, यही मतलब पतला करने वाला काम करता है। सिंपल बात है। अब अगर यहाँ पे एक चीज देखें तो ये हमारा बढ़ाने का काम कर रहा है, तो इसको जो जनरली है एक्साइटेटरी मतलब नेचर का मानते हैं, यानी कि ये क्या कर रहा है, इंक्रीज करने का काम कर रहा है। दूसरा हम देखते हैं अल्फा 2 रिसेप्टर। तो अगर इसकी बात करें तो ये हमारा प्री और पोस्ट दोनों साइनेप्टिक क्रिएट करता है। अब ये क्या फंडा है, तो जैसे ये हमारा प्री था, ये हमारा पोस्ट था, तो देखो यहाँ पे आपको ये दिख रहा होगा, ये मैंने बनाया था, तो ये हमारा होता है प्री साइनेप्टिक वाला, तो यहाँ पे भी ये हमारा जो है अल्फा 2 वाला प्रेजेंट होता है। बाकी बात करें और क्या प्रेजेंट होता है, हमारे CNS के न्यूरॉन्स में यहाँ प्रेजेंट होता है, बाकी पेनक्रियाज वगैरह में प्रेजेंट होता है। अब इन्हीं के बेस पे हम यहाँ पे जो है इसका काम समझने वाले हैं। पहला काम क्या है इसका, इनहिबिट कर देता है ये हमारे न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज को। अब जैसे अगर ये हमारा प्री पे है तो हमको एक बात पता है कि जो हमारे न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हो रहे हैं वो हमारे प्री साइनेप्टिक से रिलीज हो रहे हैं यहाँ से, तो अगर ये इस पे जाके एक्सेप्ट हो जाता है तब क्या करेगा, जो यहाँ से रिलीज हो रहे हैं इसको ये क्या करेगा, रोक देता है, कम कर देता है। पहला काम इसका ये होता है। दूसरा क्या करता है, डिक्रीज इंसुलिन रिलीज। अब ये हमारे पेनक्रियाज में प्रेजेंट होता है, तो पेनक्रियाज में क्या होता है कि अगर ये हमारे पेनक्रियाज में जाके वहां पे जाके ये लग जाता है तो इससे जो हमारा इंसुलिन सीक्रेट होता है उसको ये क्या कर देगा, कम कर देगा, यानी कि इंसुलिन की सीक्रेशन क्या कर देता है, कम कर देता है। तीसरा प्लेटलेट एग्रीगेशन। अब जैसे मान लो कहीं हमारे चोट वगैरह लग जाती है, खून बहुत ज्यादा बह रहा है, तो उस टाइम पे हमारे अल्फा 2 रिसेप्टर के में जो कोई भी न्यूरोट्रांसमीटर या ड्रग अगर हम बाहर से देते हैं, ये जाके बाइंड करेंगे तो ये क्या करेंगे, हमारे खून जो बह रहा है उसको रोक देंगे। कैसे रोकेंगे, वहां पे एक मतलब खोपड़ सा जमा देते हैं ना, उसको बोलते हैं प्लेटलेट एग्रीगेशन। वहां प्लेटलेट एग्रीगेट हो जाएंगे बहुत ज्यादा। तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा रोकने का काम करा है। तो ये हमारा अगर हम शॉर्ट में याद रखने के लिए समझें तो ये हमारा इनहिबिटरी नेचर का होता है। तो ये हमारे हो गए अल्फा 1 और अल्फा 2 रिसेप्टर के बारे में। अब हम समझते हैं बीटा 1, बीटा 2 और बीटा 3 रिसेप्टर के बारे में। तो बीटा 1 को समझें तो ये हमारा जो कार्डियक टिश्यू में प्रेजेंट होता है, यानी कि हम बोल सकते हैं हार्ट जो हमारा होता है ना, हार्ट के मायोकार्डियम जो होती है उनके अंदर ये प्रेजेंट होता है। दूसरा हमारा जो है किडनी में प्रेजेंट होता है। अब इन्हीं के काम से हम समझते हैं कि आखिर इसका काम क्या होता है। तो पहला काम क्या है, ये हमारा कॉन्स्ट्रक्शन करता है, हार्ट रेट को इंक्रीज कर देता है, यानी कि जो हमारा हार्ट है उसको क्या कर देगा, थोड़ा सा ये मतलब दबा देगा पतला, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, वहां का जो मतलब हार्ट रेट हमारा इंक्रीज हो जाएगा, दिल हमारा बहुत तेज तेज धक धक करने लगता है। यही रीजन है कि इमरजेंसी सिचुएशन में हम कहते हैं ना, देख दिल कितना धड़क रहा है, आज तो घर में पिटाई लगेगी, होने लगता है ना। तो ये सब हमारा रीजन होता है इसी वजह से जब हमारे बीटा 1 रिसेप्टर पे जाके हो जाती है। और अगर कोई कमी वगैरह आती है तब भी हमारे बीटा 1 रिसेप्टर पे हम कहते हैं ना दवाई दो भाई, वहां पे जाके तब ये अपना असर करेगी। तीसरा क्या है, दूसरा क्या है, अगर ये हमारे किडनी में प्रेजेंट होता है, इस वजह से हमारा जो किडनी है वो रेनिन को रिलीज करने लगती है। और रेनिन का मतलब क्या होता है, रेनिन हमारा अगर हमने रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम अगर हमको याद हो तो वो क्या करता है, हमारे ब्लड प्रेशर को बढ़ा देता है। कैसे हमारे ब्लड की मतलब उसको बढ़ा देता है, तो सिंपल काम है कि अगर ये रेनिन में जाके एक्सेप्ट करेगा तो हमारा ब्लड प्रेशर जो है बढ़ जाता है। तो ये भी हमारी एक नॉर्मल कंडीशन नहीं है, अब नॉर्मल कंडीशन है, ठीक है। तो ये हमारा बढ़ाने का काम करा है। इसके जो बीटा 1 के, इसको हम याद कैसे रखेंगे, एक्साइटेटरी नेचर के होते हैं। तो अगर हम ऐसे याद रखें, पहला एक्साइटेटरी, दूसरा इनहिबिटरी, फिर एक्साइटेटरी, फिर इनहिबिटरी, फिर एक्साइटेटरी। अब हम बात करते हैं तीसरा हमारे यहाँ, चौथा हमारा है बीटा 2 रिसेप्टर के बारे में। तो ये अगर हम जाने तो ये हमारा कहाँ प्रेजेंट होता है, हमारे ग्लैंड सेल में प्रेजेंट होता है, ब्रोंकाइज में प्रेजेंट होता है, ब्लड वेसल्स में प्रेजेंट होता है, यूट्रस में प्रेजेंट होता है, लीवर में प्रेजेंट होता है। अब इन्हीं के जरिए हम जो है इसका काम जानते हैं कि अगर कोई न्यूरोट्रांसमीटर या ड्रग इनके साथ जाके एक्सेप्ट होता है तो वो काम क्या करेगा, पहले रिलैक्सेशन का काम करता है। रिलैक्सेशन कैसे, तो ब्रोंकोडायलेशन करता है। तो हमने जाना था कॉन्स्ट्रिक्शन हमारा क्या होता है, किसी चीज को पतला कर देना, और जो हमारा डायलेटर उसका काम करता है किसी चीज को अगेन क्या कर देना, मोटा कर देना। तो सिंपल बात है कि जो अस्थमा वगैरह के पेशेंट या कुछ भी ऐसी सिचुएशन आती है अगर उसमें क्या हो जाते हैं, हमें मतलब सांस नहीं ले पाते, तो क्या हमारी जो ट्रैकिया वगैरह होती है ये हमारी क्या हो जाती है, सिकुड़ जाती है, बहुत ज़्यादा पतली हो जाती है। तो इस सिचुएशन में अगर हम क्या करें, ये वाले इसके ऊपर जो जाके हमारे रिसेप्टर बाइंड करते हैं, ये क्या करते हैं, इसको चौड़ा मतलब थोड़ा सा वाइड कर देते हैं, जिससे हमारी सांस जो है इजीली हम ले पाएँ। तीसरा क्या है, वेजोडाइलेशन, यानी कि जो हमारी नसें ये पतली हो गई इसको वापस अगेन हमारी ये ऐसी हो जाती है अगर कोई ड्रग हमारा बीटा 2 पे जाके एक्सेप्ट करता है। तीसरा हमारे जो यूट्रस वगैरह होती है इसमें भी ये रिलैक्सेशन का काम करता है। एग्जाम्पल है कि डिलीवरी के टाइम पे ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल काम करता है, आप समझ रहे होंगे। जब अब बात समझते हैं यहाँ पे लास्ट हमारा है बीटा 3 रिसेप्टर के बारे में, तो ये हमारा प्रेजेंट होता है एडिपोज टिश्यू में और यूरिनरी ब्लैडर में। अब हम बात करें यहाँ पे तो फंक्शन इसका क्या है, एडिपोज टिश्यू में हम क्या जानते हैं, बहुत सारे मतलब हमारा लिपिड वगैरह स्टोर होता है, तो यहाँ पे क्या करता है, लिपिड की ब्रेक डाउन होने लगती है, लिपिड हमारा टूट टूट के बिखरने लगता है। दूसरा बात करें यूरिनरी ब्लैडर में, तो यहाँ पे भी हमारा जो रिलैक्सेशन होती है, बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। तो ये सारी चीज़ें हमारे फंक्शन थे, I hope आप लोग समझ चुके होंगे। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम वगैरह में ये आता है क्वेश्चन। बाकी ये हमको पता भी होना चाहिए हमारी बॉडी में कौन कौन से रिसेप्टर होते हैं, एड्रीनर्जिक, बाकी हम आगे जो है कॉलिनर्जिक वाले भी पढ़ने वाले हैं, बाकी कॉलोजी में हम जो है इसको बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं। तो अगर आपको इसमें कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके हमें पूछ सकते हैं। बाकी ये जो सारे नोट्स हैं आपको website पर मिल जाएंगे, आप वहाँ से ईजिली इनको डाउनलोड कर सकते हैं www.carewellpharma.in। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे बहुत जल्द ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक friend thank you, take care and आप सभी लोग अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखिएगा। Bye bye.